नमस्ते, मैं alka thakur हूं और आप सभी का Alka Medical Classes में स्वागत है। तो आज हम क्या डिस्कस करेंगे, आज मैंने आपको ये बताने के लिए ये वीडियो बनाया है। अगर कोई प्रेग्नेंट लेडी है और आप बहुत ज़्यादा घबरा रही है कि आपके पैरों में स्वेलिंग बार बार हो रहा है, है ना, तो घबराने वाली कोई भी बात नहीं है, ये बिल्कुल नॉर्मल होता है। आप सुनते होंगे, सब बोलते हैं बिल्कुल नॉर्मल है, लेकिन आपको थोड़ा भी आराम नहीं है तो फिर ये एबनॉर्मल है। तो हम कैसे समझें कि आपके जो पैरों की स्वेलिंग है वो नॉर्मल है या फिर एबनॉर्मल है? सबसे पहली बात, आपके बॉडी के अंदर एक बच्चे का विकास हो रहा है, इसका मतलब है आपके यूट्रस पे प्रेशर बन रहा है, जिसकी वजह से ब्लड का सर्कुलेशन प्रॉपर नहीं हो पाता है आपके पैरों में, जिसकी वजह से आपके पैरों में स्वेलिंग आ रही है, पैरों में sujan हो रहा है। पहला रीजन ये हो गया। आपके बॉडी में pregnancy के टाइम में हार्मोन चेंजेस हो रहे हैं, जिसकी वजह से बॉडी में एक्स्ट्रा पानी बन रहा है और स्वेलिंग हो रही है। कैसे पहचाने स्वेलिंग नॉर्मल है या फिर एबनॉर्मल है? सबसे पहली बात, जब आप सुबह सुबह उठते हो ना, अपने पैरों को चेक कीजिए। आप जब आप पैरों को चेक करते हैं, पैरों में स्वेलिंग बिल्कुल नहीं है तो इसका मतलब है बिल्कुल नॉर्मल है। और जैसे जैसे दिन ढल रहा है आपके पैरों की स्वेलिंग बढ़ती जा रही है। लेकिन जब आप तकिए के नीचे पैर रखते हैं, तकिए के ऊपर, तकिए के नीचे नहीं, तकिए के ऊपर जब आप पैर रखते हो, पैर को ऊपर करके ऊंचा करके जब आप लेटते हैं या फिर बैठते हैं तो आपके पैरों की स्वेलिंग कम हो जाती है। इसका मतलब है बिल्कुल नॉर्मल स्वेलिंग है। लेकिन जब आप सुबह सुबह उठते ही देखते हैं आपके पैरों में बहुत ज़्यादा sujan है, दर्द बहुत ज़्यादा हो रहा है, कंफर्टेबल बिल्कुल नहीं लग रहा है और आप आराम कर रही हैं, तकिए के ऊपर पैर रख रही है, पैर को ऊंचा रख रही है, तभी भी आराम बिल्कुल नहीं मिल रहा है, तो ये बिल्कुल नॉर्मल नहीं है, ये अब नॉर्मल है। अदर बॉडी में अदर कंडीशन जैसे कि किडनी प्रॉब्लम या फिर किडनी स्टोन या फिर अन्य तरह की और कोई भी दिक्कत होती है या फिर एडिमा का केस बनता है जिसमें बॉडी में पानी भरने लगता है, तो ऐसी समस्या होती है। अब आपको क्या करना है, आप pregnancy के दौरान बहुत ज़्यादा मूड स्विंग से गुजरती हैं तो आपकी बॉडी में तरह तरह की समस्याएं होती है। क्या करना चाहिए आपको अगर पैरों में स्वेलिंग है तो? सबसे पहली बात सुन लीजिए आप कान खोल करके, आपको खाने में नमक बिल्कुल कम खाना है, मतलब सोडियम ना के बराबर, बहुत कम। पोटेशियम जिस भी चीज़ों में हो, जिस भी फ्रूट्स में हो, जैसे कि संतरा हो गया या फिर आपका नींबू हो गया या फिर और तरह के जो भी जो चीज़ें होती हैं जिनमें फास्फोरस की मात्रा बहुत ही अच्छी अमाउंट में होती है, वो चीज़ें आपको कम खानी है pregnancy के दौरान। pregnancy के टाइम में आपको करेला भी कम खाना है, नहीं तो इससे एबॉर्शन की समस्या हो जाती है। एबॉर्शन मतलब कि गर्भपात हो जाता है और बच्चा एबॉर्ट हो जाता है। तो आपको थोड़ा सा समझदारी के साथ आपको काम लेना है। pregnancy के टाइम में करेला खाते हैं, उसके जस्ट बाद आपको मूली बिल्कुल नहीं खाना है, वरना कॉन्स्टिपेशन की समस्या और ज़्यादा बढ़ जाएगी, क्योंकि pregnancy में कॉन्स्टिपेशन तो होता ही है। तो आपको क्या करना है, पैरों में अगर स्वेलिंग है तो नमक कम खाना है। दूसरा, आपको फास्फोरस वाली चीज़ें कम खानी है। खाना खाने के बाद आपको वॉक करना है दस मिनट, जस्ट आपको बैठ नहीं जाना है, आराम करना है अच्छे से। pregnancy के टाइम में आपको आराम करना है, लेकिन साथ ही साथ आप हल्का फुल्का मूवमेंट भी किया कीजिए, वरना बैठने से काम नहीं चलेगा, आपके पैरों में स्वेलिंग हो सकती है।
इसीलिए अपने आप का खास ख्याल रखें, अपने बच्चे का जो आपकी बॉडी के अंदर अभी पल रहा है, जिसकी डेवलपमेंट हो रही है, उसका खास ख्याल रखें। और मैं उम्मीद करती हूँ कि आपको ये चीज़ें समझ में आ गई होगी। धन्यवाद।